सुनाओ IFCI लिमिटेड। अब देखिए सोलह रुपए पर हमने इस स्टॉक के ऊपर बात करी तो आज बत्तीस रुपए हमें प्राइस देखने को मिला है और लगातार पीएसयू में जो तेजी बनी हुई है उसका बेनिफिट जो है वो IFCI लिमिटेड को देखने को मिलेगा। IFCI अपने सेक्टर में एक लौती कंपनी है और अगर इस कंपनी के अंदर turnaround होता है तो सो डेफिनेटली एक बिग पीएसयू भी बन सकती है आगे चलकर। तो ये स्टॉक जब से हमने बात करी है, संडे का वो दिन था और इसका प्राइस सोलह रुपए के अराउंड, सोलह रुपए के अराउंड प्राइस था और वहां से अगर आप देखें तो डबल हो चुकी है। आप ही में से किसी ने बताया था कवर करने के लिए कि IFCI लिमिटेड को देखिए और देखिए उनकी बात एकदम ठीक निकली, उनकी बात एकदम करेक्ट टाइम पर उन्होंने की और यहाँ पर कवर करना स्टार्ट किया और ये स्टॉक में अच्छा खासा हमने रिटर्न बनते हुए देखा है। काफ़ी लोग हैं जो कि यहाँ पर चैनल से जुड़े हुए हैं, वो होल्ड कर रहे हैं। सो that अभी ये स्टॉक डबल हो चुका है बत्तीस रुपये, सोलह रुपये से बत्तीस रुपये। और एक बिग पैटर्न अगर आप देखोगे तो ये वन ईयर कैंडलस्टिक चार्ट पर आपको देखने को मिल रही है। हमने इस स्टॉक को ज़्यादा इंटरेस्ट तब लिया जब यहाँ पर हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पर थोड़ा सा लगातार, एक्चुअल में लगातार यहाँ पर जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखोगे तो स्टेक बढ़ा रहे थे, होल्डिंग अपनी बढ़ा रहे थे और IFCI लिमिटेड के अंदर ऑलमोस्ट अगर आप कहें तो फाइनेंशियल जो है वो तबाह हो चुके थे। फिर भी यहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अगर इंटरेस्ट दिखा रहे थे तो उस वजह से सोलह रुपये पर ये स्टॉक पसंद आया था। अभी हम देखेंगे, लेकिन वन ईयर कैंडलस्टिक चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट बीस रुपये का लेवल था जो कि एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर निकल के आया। यस, बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर निकल के आया और वो बीस रुपये से ही यहाँ पर देखिए लगातार तेजी बनी हुई है। तो अभी जाना कहाँ है, देखिए इस स्टॉक का हाई था एक सौ बीस रुपये, लेकिन एक सौ बीस रुपये आप तब ये एक्सपेक्ट करिएगा जब इस स्टॉक के अंदर turnaround हो रहा हो। फिलहाल आप ये कह सकते हैं कि हाँ भाई अड़तीस रुपये चालीस रुपये तक जा सकता है। ऐसे में क्यू थ्री के नंबर्स अगर यहाँ पर जो है ना कुछ बल दे दिए इस कंपनी के अंदर, सो डेफिनेटली ये कंपनी के अंदर अब turnaround स्टोरी स्टार्ट हो जाएगी। ऐसे कुछ इंडिकेशंस क्यू थ्री से मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, क्यू टू से ही एक्चुअल में मिलना स्टार्ट हो गए, लेकिन एक क्वार्टर और देखना जरूरी है। एक्चुअल में एक नहीं बल्कि हमें दो तीन क्वार्टर देखना जरूरी होता है अगर कंपनी के अंदर कुछ भी चेंजेस आते हैं। तो फाइनेंस टर्म लेंडिंग की ये कंपनी है जिसके अंदर IRFC आती है, जिसके अंदर आपका REC आता है, जिसके अंदर आपका PFC आता है। अब इस कंपनी का काम तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ये बैलेंस शीट चेक करते हैं, ये इनका काम जो है ना वो फाइनेंशियल सर्विसेज देना है PSUs को। यस, PSU कोई भी हो, गेल हो, सेल हो, जो भी हो, गेल, सेल, रेल, ये सबको यहाँ पर जो है ना फाइनेंशियल सर्विसेज अपनी सॉल्यूशन जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो यहाँ पर इस कंपनी का एक अलग होना तय है। PSU के अंदर अगर आप ये देखेंगे तो एक लौती कंपनी आपको ये देखने को मिलेगी जो ऐसे काम करती है बाकी PSUs के लिए। सिंपल सी बात है। तो स्टॉक का मार्केट कैप जो है वो डबल हो चुका है। कंपनी का मार्केट कैप देखिए आठ हज़ार इक्यावन करोड़ पर पहुंच चुका है। जब हमने देखा था तो ये साढ़े तीन से चार हज़ार करोड़ के अराउंड था ये, ये कंपनी। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि EPS और P ratio, P ratio अभी आप देखिए कैलकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन रखकर भी अगर आप करोगे कैलकुलेट तो काफ़ी हायर साइड वो निकलेगा। सिंपल सी बात, हायर साइड निकलेगा और निकलना भी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ना turnaround हो रहा है, तो आप पीई रेशियो के दम पर सारी चीज़ें नहीं कह सकते। अगर इस स्टॉक के अंदर turnaround, इस कंपनी के अंदर turnaround होता है, सो डेफिनेटली ये आगे कुछ ना कुछ तो करने वाला है। ये तो सिंपल है, टाइम देना पड़ेगा, मैटर ऑफ टाइम, ये आपको करना ही होगा। अगर पीएसयू के अंदर कोई गिरावट आई तो IFCI लिमिटेड पर भी एक इम्पैक्ट आएगा, लेकिन ये स्टॉक वास्तव में ब्रेकआउट दिए और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अगर ठीक निकले यहाँ पर, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं turnaround हो सकता है। सारी बातें वहीं पर हैं। सो दैट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बुक वैल्यू, बुक वैल्यू से डबल हो चुका है ये स्टॉक, डबल 2.08 पर चला है। बुक वैल्यू यहाँ पर पंद्रह रुपये छप्पन पैसे। क्यू थ्री में अगर कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर आया, सब कुछ यहाँ पर ठीक हुआ, सो डेट डेफिनेटली यहाँ पर बुक वैल्यू इंक्रीज होते हुए नजर आएगी। प्राइस अगर आप कहें तो कोई बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन हाँ जब सोलह रुपये पर लेने की बात थी या बीस रुपये पर भी लेने की बात थी, तो इस जगह पर थोड़ा सा, थोड़ा सा एक पॉइंट तो यहाँ पर लगता ही है कि अरे यार स्टॉक वहाँ तक चला गया। तो क्यू थ्री के नंबर्स देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। तो अभी जो भी IFCI लिमिटेड के निवेशक हैं या नए निवेशक बने हैं, एक बात ध्यान रखिएगा, मैं पूरी बात यहाँ पर नहीं दिखा रहा हूँ। अगर आप पुरानी वीडियो उठाकर देखेंगे तो उसमें मैंने एक एक यहाँ पर जो है ना चीज़ें खोलकर दिखाई है कि कैसे यहाँ पर जो है फाइनेंशियल डिस्ट्रप्शन आया इस कंपनी के अंदर, किस तरीके से नेट सेल इतनी बड़ी थी, गिरकर इतना रह गया, तो वो सारी चीज़ें हम बात कर चुके हैं। अभी क्या है वो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। फिलहाल आप ये ध्यान रखिएगा कि ये पहला क्वार्टर, इसमें देखिए दस क्वार्टर, टेन क्वार्टर में सबसे बेस्ट रिजल्ट आपका क्यू टू आया इस बार का। यस, ये यहाँ पर आप नेट सेल देखिए, इसने एक पहला इंडिकेशन दिया है कि इस कंपनी के अंदर कुछ ना कुछ तो turnaround हो रहा है, कुछ ना कुछ तो turnaround हो रहा है। तो इस पर ध्यान रखो, पहला क्वार्टर यहाँ पर क्यू टू है, अगर क्यू थ्री और क्यू फोर डेफिनेटली अगर अच्छा निकल जाए, बीट कर जाए, तो फिर ध्यान रखिएगा कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बहुत बड़ा बदलाव आया है इस कंपनी के अंदर, इस पीएसयू के अंदर, और आगे कुछ ना कुछ यहाँ पर बड़ा होने वाला है। तो ऐसे में अगर कुछ मौका मिले, कोई टिप मिले, तो जिनको लगता है कि हाँ भाई कुछ चीज़ें बदल रही हैं यार, अगर आपका कुछ एनालिसिस और ज़्यादा बैठ रहा है, तो फिर इस कंपनी पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट तो ये है कि प्रमोटर, प्रमोटर तो आपको पता ही है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है हमारे। अब यहाँ पर देखिए 2022 सितंबर 64.86, इन्होंने बढ़ाकर 66% कर दी, यानी कि 2022 दिसंबर में। उसके बाद एक क्वार्टर यहाँ पर जो है मार्च वाला सिमिलर निकला, लेकिन जून वाले क्वार्टर में 70.32% कर दी। अब जिस पीएसयू के अंदर कुछ बचा नहीं है तो वहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बढ़ाकर करेंगे क्या, तो वो यहाँ पर मेन बात आ जाती है। उसके बाद अभी कंटिन्यू वैसा ही है, लेकिन अगर और इंक्रीज होती हुई नजर आई सो दैट ये कहीं ना कहीं वेटेज और इंक्रीज होता हुआ इस कंपनी का नजर आएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इस पीएसयू पर काइंडली वॉच करना।
आईआरएफसी निकला, कोई दिक्कत की बात नहीं, ये सारी चीज़ें निकल गई, कोई दिक्कत की बात नहीं। निवेशक यहाँ पर जो है ना I F C, I F C I limited पर काइंडली वॉच करना कि क्या हो रहा है, एक एक पॉइंट को अगर कुछ मिल गया है यहाँ पर तो ये एक बड़ी तेजी का कहीं ना कहीं एक सितारा आप कह सकते हैं ये होने वाला है। एंड लास्ट IFCI पर ना ये चार्ट आप अपने आ, लगा लीजिए डेस्कटॉप पर, सो दैट यहाँ पर ना आपको मिलता रहेगा ये सारा डेटा। ये ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है IFCI लिमिटेड लगातार। ये आपकी बात है अक्टूबर मिड मिड अक्टूबर के बाद ये अगर आप देखोगे ट्रेंड लाइन लगातार फॉलो कर रहा है ये, उससे पहले भी की थी, ऐसी बात नहीं है कि करे नहीं, लगातार ये ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। ट्रेंड लाइन अगर आप देखेंगे तो इसको ड्रॉ कर लीजिए, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रीच होती है तब प्रॉब्लम इसके अंदर बढ़ेगी, तब आपको यहाँ पर 10-15% का करेक्शन देखने को मिल जाएगा। हाँ, 10-15 या 20% का जो भी करेक्शन है वो आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल ऐसा कोई भी यहाँ पर जो है ना माहौल बना नहीं है, तो आप यहाँ पर जो है एक तरीके से देख सकते हैं। और चार्ट अगर आप खुद लगा के रखेंगे तो क्या हो रहा है ये आपके सामने लाइव दिखेगा, क्योंकि हमारी तो बात हो रही है, कल क्या होगा परसों क्या होगा, ये सारी बात आ जाती है, तो आपके सामने रहेगा, तो आप डिटेल से कवर कर सकते हैं इसको। बाकी 26.40 पर बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और चौबीस रुपये पंद्रह पैसे ये भी आपका सपोर्टिंग लेवल है। तो इसमें ध्यान रखिएगा, ये एक रेंज है छब्बीस रुपये चालीस पैसे और चौबीस रुपये पंद्रह पैसे, ये एक बहुत ही सपोर्टिव रेंज रहने वाली है। अगर कोई गिरावट आएगी मार्केट के अंदर, उसमें PSU अगर गिरते हैं सो दैट इस पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर वहाँ तक आते हैं तो कहीं ना कहीं इस एरिया से घूमने की कोशिश करेगा, तो ये ध्यान रखिएगा। नए अगर यहाँ पर जो है बायर हैं अगर आप, तो फिर यहाँ पर ना एक एवरेज की स्ट्रेटजी भी आपको अपनानी पड़ सकती है अगर कोई गिरावट आती है तो। लेकिन उससे पहले अपना खुद का एनालिसिस होना चाहिए इस कंपनी पर, क्या आप तैयार हैं इसको, क्योंकि turnaround अगर होगा तो आपके हाथ में कुछ आता हुआ दिखेगा, कुछ नहीं बहुत कुछ आता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर turnaround नहीं हुआ तो आप इसी रेंज में को काफ़ी टाइम बिता दें। तो ये सारी चीज़ें I F C I F C, I F C I limited के साथ होने वाली हैं। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।